गोमिया प्रखंड की जनता ने ठाना है, प्रखंड की जनता ने ठाना है।
पिछले 16 माह से ये आंदोलन चल रही है, उसके बाद भी हम लोग का आवाज़ नहीं पहुंचा है।
हम लोग को लगता है कि हम लोग को मांग पूरी हो जाएगी। हम लोग पैदल चल के आए हैं, हमारे सीएम साहब मांग पत्र ले ले।
बोकारो जिले को दो भाग में आराम से बांटा जा सकता है। 9 ब्लॉक इसके अंदर आते हैं और कई ब्लॉक प्रस्तावित हैं।
नमस्कार, hashtag Bharat news देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ कीर्ति सिंह। और इस वक्त विधानसभा सत्र चल रहा है और इस दौरान आप देख सकते हैं कि कई मांगों को लेकर कहीं विरोध प्रदर्शन किया जा रहा है, कहीं धरना दिया जा रहा है। ऐसे ही मैं एक अनोखी चीज़ आज मैं आपको दिखाऊंगी। आप मेरे पीछे देखेंगे तो ये सभी लोग बेरमो से पैदल चलकर रांची पहुंचे हैं। विधानसभा के पास ये सभी लोग पहुंचे हैं। 111 किलोमीटर दूर से 111 लोग यहां पर आए हुए हैं। और आपको बता दें कि बेरमो को अलग ज़िला बनाने की मांग को लेकर ये सभी लोग आए हैं। हालांकि सदन में भी इस बात को उठाया जा रहा है। बता दें कि इस मांग को लंबोदर महतो, जो कि गोमिया विधायक है, वो सदन के अंदर लगातार उठा रहे हैं। और आप देखेंगे तो तमाम लोग यहाँ पर आए हुए हैं। अब इनसे ही जानते हैं कि इनकी क्या कुछ मांग है और जिस तरीके से आज आप लोग पैदल चलकर यहाँ पहुंचे, लगता है कि मांग पूरी होगी।
हम लोग को लगता है कि हम लोग को मांग पूरी हो जाएगी। हम लोग पैदल चल के आए हैं, हमारे सीएम साहब मांग पत्र ले ले। और हमारे यहाँ सभी तरह के सुविधाएं हैं, कोर्ट हैं, जेल हैं और हमारे मुख्यालय 100 किलोमीटर के दूरी है। इसीलिए हमारे जनता की मांग है कि हमारे यहाँ बेरमो जिला बनाया जाए। रामगढ़ बन गई, खूंटी बन गई, इसीलिए हम हमारे बेरमो जिला को मांग है, हमारे जनसंख्या है कि बेरमो को जिला बनाया जाए।
आप लोगों के समर्थन के लिए अभी तक कौन कौन लोग आए हैं, किसने आपकी बातों को उठाया?
देखिए, ये तो बहुत पुरानी डिमांड है जिला बनाने की, लेकिन ये विगत 6 माह से सारे इंटेलेक्चुअल क्लास, जिसमें हमारे बार एसोसिएशन बेरमो का पूरा अनुमंडल का दिख रहा है आपको साथ में है, प्रोफेसर्स हैं, डॉक्टर्स हैं, इंजीनियर्स हैं, और हमारे साथ लगभग आधे पूरे, मतलब कहिए कि सभी दलों के कुछ ना कुछ प्रतिनिधिमंडल हैं, राजनीतिक दलों से भी। यहाँ लगभग बेरमो क्षेत्र से लगभग मुखिया, प्रमुख, जिला परिषद सदस्य, जिला परिषद अध्यक्ष आपके सामने हैं, तो विधायक भी हैं लंबोदर महतो जी। कई इधर विगत 2 वर्षों से वो इस बात को उठा भी रहे हैं। आज 0 आवर में उन्होंने प्रश्न भी रखा होगा, क्योंकि उनका डिमांड था 0 आवर में कि वो जिले की मांग रखेंगे। असल में जिला देखिए बनना अर्हता पूरी करती है। हमारा बेरमो क्षेत्र जो है वो खूंटी से कहीं से पहले से ही बेरमो का जो भौगोलिक क्षेत्रफल है वो इतना दुर्गम है कि हमारा बेरमो का अंतिम पंचायत जो झुमरा पहाड़ का क्षेत्र लगता है, जो उग्रवाद प्रभावित रहा है, नावाडी का ऊपर घाट जो नारायणपुर क्षेत्र है वो काफ़ी दुर्गम रहा है, हजारीबाग के बॉर्डर से लगता है। वहाँ से वर्तमान बोकारो जिला का जो मुख्यालय है वह 150 किलोमीटर के आसपास जाता है और दुर्गम है। एक बार में आप नहीं जा सकते। आप सुबह 4 बजे उठेंगे जाने के लिए तो रात को 12 बजे तक लौट पाएंगे। तो ऐसी परिस्थिति में जब इतने बड़े भूभाग को बांट करके जिला बनाने का अर्हता है, बोकारो जिले को दो भाग में आराम से बांटा जा सकता है। 9 ब्लॉक इसके अंदर आते हैं और कई ब्लॉक प्रस्तावित हैं। खैरा चातर ब्लॉक की डिमांड है, चतरोचट्टी ब्लॉक की डिमांड है, तो ऐसे में 12-13 ब्लॉक आ जाएगा। चाहेंगे तो 6-6, 7-7 ब्लॉक का एक एक जिला बन जाएगा, बोकारो और बेरमो अलग अलग। तो ऐसी डिमांड को पता नहीं किस राजनीतिक भाव से लोग उपेक्षित किए हैं, यह बेरमो के लोगों को आज तक समझ में नहीं आया। हम लोग जन्म से उस तकलीफ को झेल रहे हैं।
आप लोग आज यहाँ पर आए हैं, क्या कुछ सहयोग चाहते हैं? यहाँ पर जितने लोग आए हैं क्या मांग लेकर आए हैं?
नहीं, एकमात्र मांग है कि बेरमो को जिला बनाया जाए। बेरमो को जिला बनने से जो हमारा ऊपर घाट नवाडी का क्षेत्र हो, डुमरी से कटा हुआ इलाका है,
यहाँ आने से कोई लाभ हो रहा है?
बिल्कुल लाभ होगा। ये राज्य का मुख्यालय है। आज मानसून सत्र चल रहा है, माननीय सीएम को कई प्रस्ताव जा चुके हैं, हर प्रखंड से गए हैं, हर अनुमंडल, हमारे पूरे अनुमंडल क्षेत्र से गए हैं, कभी काफ़ी प्रतिनिधियों ने भेजा है। अंततः देखिए, जब बात इग्नोरिंग की हो रही है तब लोगों ने अपना संयम खोया है आज, और 111 लोग 111 किलोमीटर की पदयात्रा करके पहुँचे हैं और हम सब 6 दिनों से ये डिमांड लेकर जन समर्थन लेते हुए आ रहे हैं। ऐसे में माननीय सीएम अगर अपना प्रतिनिधि मंडल भेजकर हमारा ज्ञापन ले लेते हैं तो हमको लगता है इसी सत्र में उनको प्रस्ताव लेने में सुविधा हो जाएगी, क्योंकि सारी चीज़ें बिल्कुल बेरमो जिला बनने के पक्ष में है।
आप लोग जो है पैदल चलकर आ रहे हैं, कब निकले थे, कब तक यहाँ पर पहुँचे हैं, क्या कुछ समस्या आई?
देखिए, 26 तारीख को हम लोग तेनुघाट मुख्यालय से निकले हैं। वहाँ पर अभिवक्ता संघ के अध्यक्ष कमेश्वर मिश्रा जी हैं और बोकारो जिला परिषद की अध्यक्षा, दोनों ने झंडा दिखा करके रवाना किया। हम लोग हर दिन 20 किलोमीटर चलते आए। चलने के दरमियान धूप, पानी, जंगल, झाड़ी, चढ़ान, ऊंचा ढलान, सभी को इतनी गाड़ी तेज, बड़ी बड़ी गाड़ी, प्रदूषण, सभी को झेलते हुए हम लोग आज पहुंचे हैं। और यहाँ पर जितने भी लोग पहुंचे हैं वो सभी जनप्रतिनिधि हैं, कोई पंचायत के प्रतिनिधि हैं, कोई अभिवक्ता हैं, कोई समाज सेवी हैं, कोई न कोई अच्छे पद से बिलोंग करते हैं। और ये सभी लोग 5 दिन का पद यात्रा के बाद आज हम लोग पहुंचे हैं। और हमको लगता है कि hemant soren जी को पिछले 16 माह से ये आंदोलन चल रही है, उसके बाद भी हम लोग का आवाज़ नहीं पहुंचा है। आज हम लोग पद यात्रा के माध्यम से माननीय jharkhand sarakar को, jharkhand sarakar को हम लोग 16 माह से प्रखंड विकास पदाधिकारी के माध्यम से आवेदन दिए हैं, आग्रह किए हैं, पर आज हम लोग पद यात्रा के माध्यम से इस जगह पे पहुंचे हैं और हम लोग ज्ञापन देने आए हैं। हमारा ज्ञापन मुख्यमंत्री जी से आग्रह है कि वो ले ले और मानसून सत्र में हो या अगला आने वाला जो कैबिनेट है उसमें हमारा बेरमो को जिला बनाने की घोषणा कैबिनेट में पास करे। और हमारे 15 लाख जो बेरमो की जनता है ये उनके लिए सदा आभारी रहेगा, सदा ऋणी रहेगा। हम लोग को बेरमो जिला बन जाएगा तो, अगर यदि बेरमो जिला नहीं बनती है तो बेरमो की जनता ने इस बार ठान लिया है कि हम लोग मांग रहे हैं, मांगने से नहीं मिलेगा तो हम लोग सीधा उंगली से घी नहीं निकलेगा तो उंगली टेढ़ा भी करेंगे, आवश्यकता पड़ेगा तो घी का डब्बा हम लोग गर्म भी करेंगे और उग्र आंदोलन करेंगे और बेरमो को जिला हम लोग बना के रहेंगे।
जी बिल्कुल, आप भी समर्थन में आए हुए हैं, लेकिन क्या कुछ समस्या हो रही है? क्योंकि सरकार आपकी है और लंबोदर महतो भी समर्थन कर रहे हैं, विधायक भी आपके ही पार्टी से है, क्या कुछ दिक्कतें आ रही है, आखिर क्यों मांग नहीं पूरी?
देखिए, निश्चित रूप से भौगोलिक दृष्टिकोण से आप बेरमो को देखेंगे तो बिल्कुल ये जायज़ मुद्दा है और इस पे आप जन आंदोलन जो है वो जितने प्रतिनिधि हैं, मुखिया वार्ड से लेकर के जिला परिषद से लेकर के जितने भी प्रतिनिधि हैं, जो गांव की अंतिम जनता है वहां तक जो है वो लोग चल करके आए हैं, ये बहुत बड़ी बात है। और हम लोग भी इस आपके माध्यम से, इस मंच के माध्यम से और हमारे द्वारा भी हम लोग मांग करते हैं कि माननीय मुख्यमंत्री जी,
लेकिन समस्या क्या आ रही है, आपको क्या लगता है? पार्टी तो आपकी ही है और विधायक भी समर्थन कर ही रहे हैं कुछ लोग तो, लेकिन फिर भी मांग पूरी नहीं हो रही।
नीतिगत मामला है, निश्चित रूप से मुझे लगता है कि सरकार को इस पर निर्णय लेना चाहिए और बहुत जल्द निर्णय लेगी भी, क्योंकि बहुत गंभीरता से आप देख रहे हैं, चूँकि शिक्षाविद हैं, वकील हैं, डॉक्टर हैं, इंजीनियर हैं, सारे लोगों की ये चूँकि डिमांड है, तो मुझे लगता है कि निश्चित रूप से बहुत जल्द सरकार इस पर निर्णय लेना चाहिए। और अगर नहीं निर्णय लेगी तो फिर हर तरह से जो है उनको आंदोलन और क्रांतिकारी साथियों का जो है उनको झेलना पड़ेगा, आक्रोश झेलना पड़ेगा और निश्चित रूप से हमको लगता है बनना चाहिए, बिल्कुल जायज़ मांग है।
जी बिल्कुल, देख सकते हैं तो यहाँ पर जिस तरीके से आज सुबह ही ये तमाम लोग पहुँचे हैं और वार्ता के लिए आप देखेंगे तो वार्ता के लिए यहाँ विधायक भी आ चुके हैं, लंबोदर महतो आपको दिखाई दे रहे होंगे, वो यहाँ वार्ता के लिए आए हैं। इन तमाम लोगों से, ये सभी लोग जो बेरमो से चलकर पैदल यहाँ पहुँचे हैं, उनसे आज वार्ता करने के लिए खुद विधायक पहुँचे हैं। अभी देखिए क्या कुछ वार्ता होती है।
कोई ऑथराइज करके किसी को भेज रहे हैं ज्ञापन के लिए, बात के लिए बात। हाँ, बोले कि अपने रिप्रेजेंटेटिव किसी पदाधिकारी को ऑथराइज करके भेज। हाँ, वो वीडियो तो हम भेज दिए। वीडियो तो हम देखे देखे वीडियो हम शेयर भी कर दिए, उठाए थे विधानसभा, वो आ गया था विधानसभा।
गोमिया प्रखंड की जनता ने ठाना है। दसमार प्रखंड की जनता ने ठाना है।
1972 में गिरिडीह जिला से अलग वाला ये अनुमंडल आज जिला बनने की सारी अर्हता को पूरा करता है। इसके बावजूद अब तक बेरमो अनुमंडल का जिला नहीं बनना दुर्भाग्यजनक स्थिति रहा है। इसलिए आज भी हम लोगों ने शून्यकाल के माध्यम से उठाया था, सदन के माध्यम से सरकार से मांग किया था कि आप जल्द से जल्द बेरमो अनुमंडल को जिला घोषित करने का काम करो। बिल्कुल इससे पहले भी आप देखेंगे कि विधानसभा के कई सत्रों में इस मामले को हम लोगों ने उठाया था और मार्च 2021 में सरकार का आश्वासन था, सरकार की ओर से माननीय मंत्री मिथिलेश ठाकुर जी का आश्वासन था कि हम आयुक्त का प्रतिवेदन मंगाकर निश्चित रूप से बेरमो अनुमंडल को जिला बनाने का काम करेंगे। लेकिन सरकार का आश्वासन दिए हुए 2 साल से ज़्यादा समय बीत गया, लेकिन ये आश्वासन सिर्फ आश्वासन ही है। इसलिए बेरमो अनुमंडल की जनता उग्र हो चुकी है, पूरी तरह से आंदोलन पर आ चुकी है और निश्चित रूप से जब तक ये सरकार बेरमो अनुमंडल को जिला नहीं बनाती है ये आंदोलन चलता रहेगा।
तो देखा आपने, गोमिया विधायक लंबोदर महतो भी यहाँ पर आए हैं इनके समर्थन में, और जिस तरीके से जीरो our में लगातार सदन के अंदर वो इस मुद्दे को उठाते आए हैं और उन्होंने कहा है कि जो बेरमो को अलग जिला बनाने की मांग की जा रही है उसमें मुख्य रूप से देखा जा रहा है कि लंबोदर महतो का पूरा समर्थन मिल रहा है। और उन्होंने कहा कि मिथिलेश ठाकुर ने, पेयजल विकास मंत्री मिथिलेश ठाकुर और कई ऐसे लोग हैं जिन्होंने समर्थन तो दिया था, आश्वासन तो दिया था, लेकिन विगत 6 महीने में अभी तक इनकी मांग पूरी नहीं हुई है। और ऐसे में ये तमाम लोग बेरमो से पैदल चलकर आज पहुंचे हैं यहाँ पर, और देखना होगा कि जो आश्वासन इन्हें दिए गए हैं वो कब तक पूरे होते हैं, बेरमो को अलग जिला बनाने की जो मांग है वो कब तक पूरी होती है। ऐसी ही तमाम खबरों के लिए बने रहे hashtag Bharat news के साथ। कैमरा पर्सन सुजीत के साथ रांची से मैं कीर्ति सिंह।